को जिला बनाने की जो मांग है वो हमारे जनप्रतिनिधियों ने, चाहे वो बीजेपी से संबंधित हों या कांग्रेस से हों, इन्होंने कभी अपनी अंतरात्मा से उठाई कि आप चाहे कितने ही जातिवाद के नारे लगा लो, कितने ही आप एक दूसरे प्रयास करके जनता को सभाओं में आने से रोक लो, लेकिन khetadi की जो जनमानस है, मेरा जो शीर्ष नेतृत्व है बहन कुमारी मायावती जी, हमारे माननीय बहन जी के नेतृत्व में हम सब लोग संगठित रूप में 2023 का चुनाव में आएगी, टिकट उसको प्राप्त होगी।
वो जाग चुनाव लड़ रहे हैं।
यहाँ जीतने वाले कैंडिडेट के साथ पार्टी जाएगी।
कि लोग
जिनकी अंतरात्मा साफ नहीं है, जो लोग अपने आप में पाप लिए घूमते हैं, वो लोग सारे एक होते जा रहे हैं और उनका प्रयास है कि भाई हम में से तो कोई भी बन जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मनोज घुमरिया नहीं जीतना।
साथ देखा गया चाहिए।
और ये भी देखा गया कि कांग्रेस का मंच था और बीएसपी के पूर्व विधायक महोदय वहाँ पहुँचे, तो ये एक उनकी बसपा पार्टी के अंदर किसी प्रकार का कोई अंतर्कलह नहीं है।
ये अपनी सोच
ये तो आपको मैं निश्चित करूँ, क्योंकि हमारी जो जिला बॉडी और जो khetadi उपखंड की जो कार्यकारिणी है, सभी संगठित रूप में प्रयास का जनमानस मेरा साथ देता है और मुझे विधायक के रूप में khetadi ने चुना, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि भविष्य में मैं khetadi को जिला बनवा के रहूंगा।
अगर khetadi कर रहे हैं।
कि आपने अपनी गाड़ी कमाई उन लोगों के लिए खर्च कर दी जिनको ज़रूरत है। ये सब काम है आरोप लगाना।
ये सबसे बड़ी
मैं जब से व्यापार में हूँ, मैं अपना गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग सब हैं।
प्रतिनिधि हैं, करता हूँ।
जो चुने हुए विधायक हैं उन सब ने ये ताकत लगा रखी है कि किसी भी सूरत में कोई भी पब्लिक का काम नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार का कोई विकास कार्य हमारे khetadi के जनमानस की पीड़ा को
कि हम कार्य नहीं होना
नमस्कार, मैं किशोर कुमार, gramin media पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
कम करे।
चुनावी साल है और चुनावी साल की हम बात करें तो जनप्रतिनिधि हैं वो क्षेत्र में पूर्ण रूप से सक्रिय हैं। हम Jhunjhunu जिले की राजनीति की बात करें तो khetadi की विशेष हम बात करें तो khetadi की राजनीति में इस वक्त हमें देखने को मिल रहा है कि khetadi की राजनीति कुछ अलग हटकर हमें नजर आ रही है। जिस प्रकार से हम बात करें कि khetadi की राजनीति में चुनाव से पहले विकास कार्य करवाए जा रहे हैं और वो जिनको लेकर आज समाज सेवी युवा नेता बसपा नेता मनोज कुमार घुमरिया जी से आज पूरी हम डिबेट करेंगे, बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि जिस प्रकार से चुनाव से पहले ये इतने विकास के कार्य करवा रहे हैं लेकिन फिर भी इनके ऊपर आरोप लग रहे हैं। ये इन पूरे मामले की सत्यता जानने के लिए हम घुमरिया जी के पास आए हैं, पूरी बातचीत करेंगे। सर नमस्कार।
नमस्कार किशोर जी।
सर, आप चुनावी मैदान में हैं और आप जिस प्रकार से क्षेत्र में हमें सुनने को मिल रहा है, देखने को मिल रहा है कि चुनाव से पहले आपने करोड़ों रुपए के विकास कार्य हैं आप करवा रहे हैं। इसके अलावा हम बात करें कि आप पानी की समस्याओं को लेकर धरातल पे आए थे, लेकिन आज भी क्षेत्र में पानी की समस्याएं हैं वो जस की तस बनी हुई है। आप इसको किस लेवल से देखते हैं?
देखिए, जैसे मैंने अपने आप को khetadi की सेवा के लिए समर्पित किया और khetadi जनमानस के बीच में आके उनकी समस्याओं को जानने की, जानने का प्रयास किया कि गांव, ढाणी और जो कस्बा है हमारा, उन सब में पानी की, पेयजल की सबसे बड़ी समस्या है और इस समस्या के समाधान के लिए हमने जगह-जगह ट्यूबवेल भी निर्माण करवाए और अब तक करीबन पैंसठ ट्यूबवेलों को हम लोग खुदवा चुके हैं। लेकिन हमारा जो प्रयास है कि हम हमारे khetadi के जनमानस की पीड़ा को कम करें, लेकिन दूसरी तरफ जो जन चुने हुए विधायक हैं उन सब ने ये ताकत लगा रखी है कि किसी भी सूरत में कोई भी पब्लिक का काम नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार का कोई विकास कार्य नहीं होना चाहिए। इसका आपने स्वयं उदाहरण भी देखा है कि एक ऑडियो टेप लीक हुआ और वायरल हुआ और उसमें स्वयं जनप्रतिनिधि जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, तहसीलदार जी, उनको आदेश कर रहे हैं कि ये जितने भी ट्यूबवेल खुदाए गए हैं इनको बिजली का कनेक्शन नहीं दिया जाए। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो पब्लिक आपको चुनती है और वही दुख पा रही है, वही पानी जैसी मूल समस्या से परेशान है और उसको कोई व्यक्ति दूर करने के लिए अपने स्वयं की कमाई से उनके हित की बात कर रहा है, उनके सहयोग करने की बात कर रहा है, उसमें आपका सहयोग हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कम से कम रुकावट तो पैदा मत करो। ये इस बात को साबित करती है कि यहाँ जितने भी राजनेता हैं उनकी कथनी और करनी में कितना बड़ा फ़र्क है कि लोग बाग कहते तो क्या हैं और सोचते क्या हैं। बाकी मेरा प्रयास है पूरे क्षेत्र के अंदर पेयजल संकट को जल्दी से जल्दी दूर करें और इस बहुत बड़ी समस्या जो विकट रूप लिए हुए है अभी गर्मी के मौसम में, तो आप देखना पूरे क्षेत्र में टैंकरों के द्वारा हमें सप्लाई करनी पड़ेगी समाज से कि हमें वो आदमी चाहिए जो हमारे सुख दुख में काम आए, हमें हमारी पीड़ा के अंदर आके खड़ा हो जाए, हमें गुंडागर्दी से बचाए, हमें विकास के मार्ग पे साथ लेके चले, हाथ से हाथ और कंधे से कंधा मिला के चले, उस व्यक्ति की ज़रूरत है। मैं इस पूरी व्यवस्था को, चाहे वो पीएचडी डिपार्टमेंट के अधिकारी हों या विधायक महोदय है, सिर्फ ये ध्यान रख के उसको क्रियान्वित किया जा रहा है कि मेरे क्षेत्र में मेरे आदमी कौन से हैं, मुझे कौन वोट देगा। अरे वोट तो हमारी khetadi की जनता सारी देती है, लेकिन कम से कम पानी पिलाने का तो और पानी पीने का तो सबको अधिकार है। और इस चीज़ को हम ये देख के करें कि ये तो देगा वोट, इसको पानी पिलाओ और ये नहीं देगा उसको नहीं पिलाओ, तो ये बहुत बड़ी, मैं तो कहूँगा कि बहुत बड़ी गलती है, बहुत बड़ी भूल है कि हमारी सोच इस प्रकार की नहीं होनी चाहिए।
घुमरिया जी, आपके द्वारा घुमरिया निःशुल्क कोचिंग क्लासेस संचालित कर रखी है। बहुत से ग्रामीण क्षेत्र के जो बच्चे हैं वो निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करके, इसके अलावा कन्या विवाह की हम बात करें, इसके अलावा घुमरिया पेंशन योजना की हम बात करें जो आपके द्वारा संचालित की गई है, लेकिन इस पे एक सवालिया निशान खड़ा होता है, विपक्ष आरोप भी लगाता है कि टैक्स बचाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है, इस पे आप क्या कहें?
देखिए, विपक्ष का काम है आरोप लगाना। मैं जब से व्यापार में हूँ, मैं अपना गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग सब काम करता हूँ और मैं अपना जो मेरा नियमित टैक्स बनता है वो मैं भरता हूँ। उसमें मुझे कोई आपत्ति भी नहीं है। राज्य सरकार हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, वो हमारे गवर्नमेंट के आदेश के अनुसार हम करते हैं। ये जो सेवाएँ हैं ये हम आज से नहीं काफ़ी समय से कर रहे हैं और हमने इनके लिए ट्रस्ट का निर्माण कर रखा है और ट्रस्ट के माध्यम से मेरे बहुत से ऐसे साथी हैं जो भी अपना खुले दिल से इसमें मदद करते हैं और मैं उनका भी धन्यवाद देता हूँ कि ऐसी सेवा जो हमें एक बहुत ही सुंदर भावना से जोड़ती है, जो लोग अपने बच्चों को उच्च शिक्षा नहीं दे सकते, जिनके बच्चे पैसे की वजह से अच्छी नौकरी नहीं प्राप्त कर सकते, या यूँ कहें कि वो समुदाय, वो समाज जिसको हम लोग शिक्षा के साथ साथ ऐसी सेवाएँ दें जिनसे वो भी अपने जीवन में आगे बढ़ना सीखें, इनके लिए जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो स्वागत योग्य हैं। और विरोधियों का क्या है, विरोधी तो लगाएँगे आरोप, जो जिनको सच्चाई नहीं पता है वो सच्चाई बिना जाने कुछ भी कह सकते हैं। आपको नेता हमारे क्षेत्र के विकास कार्यों के लिए चाहिए होता है। नेता हमको जाति में कोई ऐसे काम नहीं होते जो नेता के किए जाते हैं। नेता के लिए सभी छत्तीस बिरादरियां उसकी अपनी होती हैं, लेकिन ऐसा कभी कुछ भी नहीं है। और ये प्रयास हमारा बड़ी बड़ी संस्थानों के माध्यम से चलता है। मानव जनजागृति संस्थान के तत्वावधान में हम बड़े बड़े विवाह आयोजन करते हैं। इसी प्रकार से 2005 से करीब हम लोग इस काम में लगे हुए हैं। तो बड़े ट्रस्टों के जरिए काम हो रहे हैं और उनमें मैं कहाँ कहीं कहीं पे संरक्षक हूँ, कहीं पे मैं सदस्य हूँ, कहीं पे मैं जो बोर्ड है उसका उसके अंदर कोई कोषाध्यक्ष के पद पे हूँ। ये देखो, मेरा मानना है कि इंसान कमाता है अपने सुख और साधन के लिए, पर उसी सुख साधन में आप अपनी भावना को इससे जोड़ लो कि मेरा मन और मेरी आत्मा जन सेवा में मेरी कमाई को मैं व्यतीत मैं वे करूं, तो इससे बड़ी सेवा और क्या होगी कि निरंतर मिलता रहता हूं और उनके भाव को देख के मुझे लगता है कि khetadi की जनता बदलाव चाहती है और बदलाव का जो स्वरूप है वो सर्व समाज का है।
घुमरिया जी, जब से नीमका थाना को जिला बनाया गया तब से लेकर हम बात करें तो khetadi में भी जिला बनाने की मांग है वो तेज हो रही है। सभी जनप्रतिनिधि एक मंच पे आकर जिला बनाने की मांग कर रहे हैं, लेकिन ये जनप्रतिनिधि पहले कहाँ चले गए थे? ये तो बहुत लेट हो चुका है, क्योंकि अगर पहले मांग करते तो शायद नीमका थाना भी जिला बन गया तो khetadi भी जिला बन सकता था। इसको आप किस नजरिए से देखते हैं?
सर्वप्रथम देखो, मैं ये कहूँगा कि khetadi एक बहुत पुरानी रियासत है और जयपुर के बाद में उसका नंबर आता था और khetadi रियासत के समय बहुत सारा एरिया जो आज दो दो जिलों के अंदर आपके सामने आया है, कोटपुतली, नीम का थाना, खंडेला, ये आसपास के जो क्षेत्र थे, chidava, ये सभी khetadi रियासत के अंतर्गत होते थे। तो khetadi रियासत का जिला बनना तो बहुत पहले होना चाहिए था और इसके साथ शुरू से ही अनदेखी और ऐसे एक ये ये कह सकते हैं कि एक उपेक्षा वो की जा रही है khetadi वासियों की और khetadi क्षेत्र की। मेरा मानना है कि जो khetadi को जिला बनाने की जो मांग है वो हमारे जनप्रतिनिधियों ने, चाहे वो बीजेपी से संबंधित हों या कांग्रेस से हों, इन्होंने कभी अपनी अंतरात्मा से उठाई नहीं। और जो जिन जिन लोगों ने आज 40-40 साल से जो राजनीति में सक्रिय हैं और उनको जिला बनाने की बात समझ में नहीं आई और वो khetadi को जिला बनाना चाहते, तो एक संघर्ष समिति के गठन के साथ-साथ हर वो समय जहाँ-जहाँ जिले की मांग उठी है, तो आप देखेंगे कि जिनको आज जिले की घोषणा हुई है वो लोग पिछले 25-30 सालों से मांग कर रहे हैं। हमारे यहाँ क्षेत्र में ऐसी कोई मांग उठी ही नहीं इन जनप्रतिनिधियों के द्वारा। और इसमें देखिए, इस काम के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो जनप्रतिनिधि का आगे आके पूरे क्षेत्र को संगठित करके और अपने क्षेत्र की सुविधाओं और असुविधाओं को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार के सामने ये मांग रखनी चाहिए। और उसमें मानना मेरा यह है कि देखो, मैं पिछले एक साल से सक्रिय हूँ, लेकिन आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि मैं khetadi को जिला बनाने के लिए पुरजोर अपनी ताकत लगाऊंगा और अगर khetadi का जनमानस मेरा साथ देता है और मुझे विधायक के रूप में khetadi ने चुना, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि भविष्य में मैं khetadi को जिला बनवा के रहूंगा।
घुमरिया जी, khetadi में जातीय फैक्टर बड़े लेवल पे काम करता है, आप विधानसभा चुनावी मैदान में हैं, इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं? khetadi का जातीय फैक्टर है जो बड़ी राह मुश्किल करेगा, लेकिन आप किस प्रकार से देखते हैं?
मेरा मानना है कि देखो, राजनीति में आज जिस प्रकार से जातिवाद और धर्मवाद हावी हुआ है, वो हमारे लोकतंत्र और हमारे विकास के लिए सबसे बड़ी बाधाएं हैं। इस चीज़ को जिस जिस क्षेत्र के अंदर जातिवाद पनपा है और वहाँ एक वर्ग विशेष या एक समुदाय के लोगों ने लंबे समय तक शासन किया है, तो वहाँ गुंडागर्दी, वहाँ पे विकास के नाम पे ठगी, भ्रष्टाचार, इनका बहुत बड़े लेवल पे बोलबाला हुआ है, बहुत बढ़ोतरी हुई है। और जो अन्य जो जात बिरादरियां हैं या समाज हैं, उनके अंदर एक आक्रोश की भावना पनपती जाती है। तो मैं तो ये मानता हूँ कि स्वस्थ लोकतंत्र के लिए और विकास के लिए हमेशा ही जातिवाद को दरकिनार करके और एक योग्य व्यक्ति को छत्तीस बिरादरी को चुनना चाहिए, क्योंकि आपको नेता हमारे और उसको न्यायप्रिय होना चाहिए। वो अपने क्षेत्र में शांति व्यवस्था स्थापित करे, सबके साथ न्याय करे, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन हो और पूरे क्षेत्र के अंदर विकास के जो काम हैं वो समानता के भाव से होने चाहिए। सभी लोगों को साथ लेके और सबके काम होने चाहिए। किसी भी भाई के मन में ये भावना पैदा हो कि यार मेरी जाति का नहीं है इसलिए मेरा काम नहीं करता। और इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने khetadi की जनता से अपील करी है और निरंतर मैं मेरे बुजुर्ग और मेरी माताओं, मेरी बहन और भाई सबसे सबसे निरंतर मिलता रहता हूँ और उनके भाव को देख के मुझे लगता है कि khetadi की जनता बदलाव चाहती है और बदलाव का जो स्वरूप है वो सर्व समाज का है और नेता सर्व समाज का ही श्रेष्ठ माना गया है। ये हमारे देश के जो बड़े निर्माता हुए हैं उनको भी आप देखिए कि वो सर्व समाज के लीडर के रूप में जो कोई आगे आया वो आगे बढ़े हैं और जातिवाद को जो लेके चला उसको बहुत समय तक लोगों ने पसंद नहीं किया, अंत उनका अंत हुआ है।
khetadi के पोलो ग्राउंड में एक बड़ी सभा का आयोजन हुआ था दो दिन पहले, हम बात करें, उसमें बसपा के प्रदेश लेवल के प्रदेश स्तर के जो पदाधिकारी थे वो भी मौजूद थे। लेकिन हम बात करें तो बसपा में यहाँ पे अंतरकलह देखने को मिल रहा है, सीधी सीधी बात यह है, क्योंकि बसपा के पूर्व विधायक थे, उन्होंने तो कांग्रेस पार्टी के जो जनप्रतिनिधि हैं उनके साथ मंच साझा किया था। ऐसी कुछ चर्चाएं हैं जो क्षेत्र में सुनने को मिल रही हैं, आप इसको किस लेवल से देखें?
बसपा पार्टी के अंदर किसी प्रकार का कोई अंतर्कलह नहीं है, ये तो आपको मैं निश्चित करूँ, क्योंकि हमारी जो जिला बॉडी और जो khetadi उपखंड की जो कार्यकारिणी है सभी संगठित रूप में प्रयास कर रहे हैं। हाँ, ये जरूर है कि हमारे जो पूर्व विधायक महोदय हैं उन्हों उनके ऐसे प्रयास हैं कि वो कहीं ना कहीं अपनी जाति को संगठित करना चाह रहे हैं और उसी में जो कुछ घोर विरोधी हैं आपस में, जिनकी विचारधारा कभी नहीं मिला करती थी, उनको महात्मा ज्योतिबा फुले जी की जयंती के समारोह के मंच पे साथ देखा गया और ये भी देखा गया कि कांग्रेस का मंच था और बीएसपी के पूर्व विधायक महोदय वहाँ पहुँचे। तो ये एक उनकी अपनी सोच कह सकते हैं, पर जिस प्रकार से वो अपनी जाति को अपनी तरफ संगठित करके और चुनाव लड़ना चाह रहे हैं, मैं तो यही कहूँगा कि भाई जाति विशेष के साथ आप चुनाव की तैयारी करते हैं या इससे पहले भी आपने विधायक आप रहे हैं, तो ये अन्य समाज भी देख रहे हैं। और मैं उस विशेष रूप से जाति से भी कहना चाहूँगा, सैनी हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत नहीं जो दिखाने के लिए तो घोर विरोधी बने हुए थे और आज की तारीख में एक हो गए। तो ऐसा क्या हुआ? देखिए आप पूरे क्षेत्र के अंदर जैसे जनता का प्यार और आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है, ये उसी का नतीजा है, है कि लोग जिनकी अंतरात्मा साफ नहीं है, जो लोग अपने आप में पाप लिए घूमते हैं, वो लोग सारे एक होते जा रहे हैं और उनका प्रयास है कि भाई हम में से तो कोई भी बन जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मनोज घुमरिया नहीं जीतना चाहिए, नहीं तो जनता जनार्दन के इतने काम करेगा, हर वक्त उनके दुख दर्द में शामिल होगा और ये लोक लाडला सारे khetadi क्षेत्र में इतना फेमस हो जाएगा तो हमारा जो आज तक जो हमारी दुकानें सजी हुई हैं वो सारी की सारी बंद हो जाएंगी। और यही सारा जो भय, ये जो डर है, इसी डर ने इन सबको एक ही मंच पे लाके खड़ा कर दिया। पर मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, उसको पता है कि हमारा असली सेवक कौन है, हमारा जो khetadi को इज्जत दे सकता है, khetadi के स्वाभिमान की रक्षा कर सकता है, khetadi के अंदर शांति स्थापित कर सकता है और विकास कर सकता है, khetadi की जनता उसके साथ जाएगी।
घुमरिया जी, दो दिन पहले जो सभा हुई थी उसमें बसपा के प्रदेश स्तर के जो पदाधिकारी आए थे उन्होंने बड़ा संकेत दिया था कि इस बार आप चुनावी मैदान में जाओ और आप तैयारी करो, टिकट देना हमारा काम है। इसको आप किस लेवल से देखते हैं? जनता के बीच बड़ी पेचीदगी है टिकट को लेकर।
टिकट का फैसला देखिए शीर्ष नेतृत्व के हाथ में होता है और हमारा जो शीर्ष नेतृत्व है वो अन्य पार्टियों की तरह ग्राउंड की रिपोर्ट और ग्राउंड के सर्वे के हिसाब से टिकट देगा। और जो भी पदाधिकारी महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती में आए, मुख्य अतिथि, अन्य सदस्यगण सभी, ये सबका एक, एक सामान्य सी बात है कि वो सारे के सारे पब्लिक के भाव को पढ़ रहे हैं और सब अपनी अपनी रिपोर्ट देते हैं शीर्ष नेतृत्व को। तो मैं, मैं मेरा जो शीर्ष नेतृत्व है बहन कुमारी मायावती जी, हमारे माननीय बहन जी के नेतृत्व में हम सब लोग संगठित रूप में 2023 का चुनाव लड़ रहे हैं। हमारे प्रभारी माननीय सांसद जी राम जी गौतम साहब बार-बार हमें दिशा निर्देश देते रहते हैं और प्रदेश कार्यालय, प्रदेश अध्यक्ष माननीय बाबा जी और बारूपाल जी, उनके दिशा निर्देश के अकॉर्डिंग सारे लोग हम काम कर रहे हैं और इन सब का ग्राउंड पे नज़र है। ग्राउंड सर्वे, ग्राउंड से पब्लिक की आवाज़ और जिसके साथ में सर्व समाज है और सभी अपना एक स्वर में एक नारा लगा रहे हैं, उसको पार्टी अपना यहाँ का कैंडिडेट बनाएगी। मैं कहूँ कि मेरे हाथ में ही सब कुछ है और मैं टिकटें बांटता हूँ, ये जायज़ बात नहीं है, क्योंकि जिसका जो काम है ना उसको वो करने देना चाहिए। और ये कहना अतिशयोक्ति भी होगी कि हम लोग इस प्रकार की विचारधारा मैं तो नहीं रखता हूँ। मुझे मेरे विशेष रूप से माननीय बहन जी में बहुत बड़ा विश्वास है और राम जी गौतम मेरे बहुत अच्छे आदर्श और साथी हैं और वो बहुत बढ़िया निर्णय करते हैं, ग्राउंड पे नज़र है उनकी।
घुमरिया जी, आपका एक वीडियो है जो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है कि इस बार का चुनाव मनोज घुमरिया का चुनाव नहीं है, khetadi के स्वाभिमान का चुनाव है और मेरा वादा है कि मैं khetadi को हिंदुस्तान में नंबर वन बना दूंगा। आप किस सेक्टर में khetadi को नंबर वन बनाएंगे?
देखिए, khetadi ने जो अपनी पहचान विश्व पटल के ऊपर बनाई थी एक ताम्र नगरी के रूप में, और khetadi का हर एक घर, हर एक परिवार बड़ा खुशहाल था, क्योंकि यहाँ रोजगार के बहुत बड़े साधन के रूप में हिंदुस्तान कॉपर प्लांट आज भी है, लेकिन आज के प्लांट में और मैं आपको पीछे ले जाना चाहता हूँ कि आज से 25 साल पहले के प्लांट में बहुत फ़र्क है। वो हिंदुस्तान कॉपर जिसने 10 से 12 हज़ार लोगों को रोज़गार दे रखा था और एक व्यक्ति 5 से 10 लोगों को खाना खिलाता था, तो यहाँ की जनता का एकमात्र इनकम का सबसे बड़ा सोर्स हुआ करता था। आज देखें तो हिंदुस्तान कॉपर में जो हमारे खनिज संपदा के रिजर्व भंडार हैं, उनका मात्र 30 से 40 परसेंट ही धोवन हुआ है। अभी तक काफ़ी बड़े भंडार बचे हुए हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि जिससे हमारे इस दूध देने वाली गाय को बिल्कुल ही इग्नोर कर दिया गया और पूरे क्षेत्र के साथ अन्याय किया गया। ये सिर्फ और सिर्फ राजनेताओं की गलत सोच का नतीजा है। भ्रष्टाचार को इतना ज़्यादा यहाँ बढ़ावा मिला कि एक कमाऊ प्लांट, एक कमाऊ फैक्ट्री वो कंगाली की तरफ चली गई और उसका सबसे बड़ा खामियाजा हमारे khetadi क्षेत्र के जनमानस को भुगतना पड़ा। जो उनकी आजीविका का साधन था वो छीन लिया गया। मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि हम हिंदुस्तान कॉपर की वो जो लड़ाई हमें आज से पहले लड़नी चाहिए थी, हमारे जनप्रतिनिधियों को लड़नी चाहिए थी कि इसको प्राइवेट सेक्टर में नहीं जाने देना चाहिए था, उसके लिए पुरजोर लड़ाई लड़ूंगा। जो अन्य सेक्टर हैं उनमें भी रोजगार के साधनों को बढ़ा के हमारी माताओं के लिए विशेष रूप से khetadi के अंदर बहुत बड़ा स्कोप है। यहाँ की जो लेडीज़ें हैं वो बहुत अच्छा अचार बनाती हैं। यहाँ की लेडीज़ों के पास में जो फैशन डिज़ाइनिंग से संबंधित जो कपड़े गारमेंट्स के जो बड़ी उद्योग के रूप में हम यहाँ पे स्थापित कर सकते हैं। और जो युवा शक्ति है उनको पूरी तरह से हम लोग सरकारी सेवाओं के लिए प्रेरित कर सकते हैं। फिर khetadi अपने आप में इसकी जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है या फिर यहाँ का जो ऐतिहासिक महत्व है, इसको ध्यान में रखते हुए khetadi एक टूरिस्ट प्लेस बहुत बढ़िया डेवलप हो सकता है। ये सारी चीज़ें हमें रोज़गार प्रदान करती हैं। तो मैं इन सब चीज़ों के पीछे अपना सोच लगा रहा हूँ कि मैं विधायक बनता हूँ तो मेरा प्रयास यही रहेगा कि khetadi के हर एक नागरिक, हर एक जनमानस को, मेरी बहनों को मैं रोज़गार दे पाऊँ। और रोज़गार ही वो सबसे बड़ी ताकत है जो आदमी की आर्थिक स्थिति ठीक करती है, उसके अच्छे दिन लाती है और वो अपने सपनों का संसार बसा पाता है, अपने बच्चों की आवश्यकताओं को पूर, पूरा कर पाता है। ये प्रयास मेरा सबसे ज़्यादा रहेगा कि khetadi को मूलभूत सुविधाओं के साथ साथ रोजगार भी उपलब्ध कराऊं।
धन्यवाद सर बातचीत।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।